यहाँ पर लॉजिक देखो, यहाँ पर लॉजिक क्या है देख सकते हो। इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट किया, इतना बड़ा अपसाइड का रैली देखने को मिला। और आज के दिन देख सकते हो यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग हुई बैंक निफ्टी और उसके बाद एक रेंज के अंदर देख सकते हो कामकाज हुआ है आज के दिन बैंक निफ्टी के अंदर। जिन्होंने यहाँ पर कॉल बाय किया उनका भी एसएल हिट हुआ है आज के दिन, जिन्होंने यहाँ पर पुट बाय किया है उनका भी एसएल हिट हुआ है आज के दिन। लॉजिक आप लोग देख सकते हो। ये जो रेंज था जो कि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर आप लोगों को साफ साफ कह दिया था, जो जब तक ये रेंज यहाँ पर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं कर जाती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। आप लोग देख सकते हो एग्जैक्ट आज के दिन बैंक निफ्टी इसी रेंज के अंदर कामकाज किया है, देख सकते हो। देखिए मैं आप लोगों को कई बार कहा है जब तक एक पर्टिकुलर रेंज ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं कर जाती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर अपना ट्रेड पोजीशन नहीं बनाना है। लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने है, देख सकते हो। अब कल किस तरीके से मार्केट के अंदर कामकाज करना है, क्योंकि कल के दिन सेंसेक्स का एक्सपायरी भी है, तो कल के दिन मार्केट के अंदर कैसा मूवमेंट रह सकता है, गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, गैप डाउन पर एंट्री कैसे लेना है, फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कहाँ पर कॉल बाय करना है, कहाँ पर पुट बाय करना है और कहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना है, सभी चीज़ों को जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब चलो बिना देरी करते हुए हम कल का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। अब आप लोग लेवल को बिल्कुल ध्यान से देखना, ये बैंक निफ्टी का चार्ट है और यहाँ पर जो टाइम फ्रेम लगा हुआ है पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर जो इम्पोर्टेंट रजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है उनचास हज़ार चार सौ अठहत्तर का। मान लो कि अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है, बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा, मान लीजिए इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ली और उसके बाद इस लेवल तक आई तो ये हाई बनाया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से रिट्रेसमेंट लिया, अगेन जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट आप लोगों का यहाँ पर हंड्रेड से लेकर के थ्री हंड्रेड पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद एक घंटा तक यानी कि सवा दस बजे तक इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद अगर यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है इस रेंज को तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर रह सकता है हंड्रेड से लेकर के वन फिफ्टी तक का।
ध्यान में रखना, अगर इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तो आप लोग यहाँ पर छोटा सा स्कैल्पिंग कर सकते हैं। सिर्फ आप लोग यहाँ पर 50 से लेकर के 80 पॉइंट टारगेट के लिए पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो फर्स्ट 30 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देगी, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 100 से लेकर के 200 पॉइंट तक का रह सकता है। अब मान लो कि अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना चाहिए। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है और फ्लैट खुलने के बाद फर्स्ट आवर के टाइम पर यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और नेक्स्ट आवर के टाइम पर यानी कि सवा बारह बजे के बाद जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 48,971 का, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है, जरा गौर से समझना। गैप डाउन खुलने के बाद जो पहला एक घंटा का कैंडल होगा यानी कि 9:15 से लेकर के 10:15 तक का जो कैंडल होगा बियरिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है और इसके लो के नीचे क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 100 से लेकर के 150 तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और ये जो पहले का लो होगा रिट्रेसमेंट करने के बाद जब इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 100 से लेकर के 180 तक का रह सकता है। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप डाउन खुलने के बाद एक से लेकर के दो घंटा तक इस लेवल के नीचे इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जब इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 100 से लेकर के 300 पॉइंट तक का रह सकता है। अगर इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है तब आप लोग यहाँ पर कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर सिर्फ 100 से लेकर के 150 तक का रह सकता है। ध्यान में रखना, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening ले लेती है या फिर फ्लैट ओपनिंग ले लेती है या तो फिर गैप डाउन ओपनिंग ले लेती है और उसके बाद एक रेंज के अंदर अगर कामकाज करती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोग कॉलर पुट के चक्कर में ना पड़े, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। अब आप लोगों के सामने Nifty50 का चार्ट है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन है Nifty50 के अंदर देख सकते हैं, जब भी इस ट्रेंड लाइन के पास आई है Nifty50, यहाँ से हमें करेक्शन देखने को मिला है। आप लोगों के सामने है चार्ट।
देख सकते हो। तो अब आप लोगों को कल के दिन किस तरीके से कामकाज करना है Nifty50 के अंदर, बिल्कुल लॉजिक के साथ बताऊंगा। मान लीजिए अगर कल के दिन Nifty50 इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल निकल के आ रही है 22,800 का, अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे बनेगा। पहला कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 30 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 50 से लेकर के 80 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद एक से लेकर के दो घंटा तक इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। तीसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर 70 से लेकर के 102 रुपये तक की दिखाई दे उसे आप लोग बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर आप लोगों का अप्रॉक्सीमेट 200 से लेकर के 300 पॉइंट तक का रह सकता है। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Nifty50 यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो पहला कंडीशन क्या होना चाहिए, फ्लैट खुलने के बाद जो पहला, वो चाहे यहाँ पर बियरिश कैंडल हो, वो चाहे यहाँ पर बुलिश कैंडल हो। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, जो पहला 30 मिनट का कैंडल होगा बुलिश कैंडल होगा, जब नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 50 से लेकर के 100 पॉइंट तक का रह सकता है। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, फ्लैट खुलने के बाद एक से लेकर के दो घंटा तक यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और उसके बाद जिस साइड भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर देती है, आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Nifty50 इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 22,523 का, अगर इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर आप लोगों को हड़बड़ी के अंदर पुट की एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि एक साइकोलॉजी का लेवल है जहां से हमें बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। यहां पर सिर्फ एक कंडीशन होगा, गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है और ये जो पहले का लो होगा रिट्रेसमेंट लेने के बाद अगेन इस लो को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और टारगेट यहाँ पर 50 से लेकर के 100 पॉइंट तक का रह सकता है। ध्यान में रखना, गैप डाउन खुलने के बाद और इस लेवल के नीचे ही कामकाज करती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। तो आशा करता हूँ सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही साथ दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।